अरे कोई तो रोक लो, अब तो जुबान से जवान के लिए सिर्फ यही शब्द निकल रहे हैं। पता है क्यों? क्योंकि भैया अब तो हर एक्टर यही सोच रहा है कि क्या कोई ऐसा रिकॉर्ड बचेगा भी इस मूवी से जो उनके लिए बच जाए, तो जवाब होगा शायद नहीं। हम बात कर रहे हैं सात सितंबर को शाहरुख़ खान की रिलीज हुई ब्लॉकबस्टर मूवी जवान के बारे में, जो धीरे धीरे करके अपने नाम हर बड़े रिकॉर्ड दर्ज करती जा रही है। अब तक बीते हर दिन में मूवी ने कैसे कमाल किया है और इस अपकमिंग वीक में मूवी और क्या जादू कर सकती है, आइए आपको इस सब बातों के बारे में डिटेल में बताते हैं। जवान मूवी ने रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस पर जो धमाका मचाया है कि हर एक्टर और डायरेक्टर के जहन में बस एक ही ख्याल आ रहा है कि बस कर भाई बस कर, थोड़े रिकॉर्ड तो हमारे लिए भी छोड़ दें। वैसे इसकी सफलता का राज भी है, आफ्टरऑल इसमें इतने नामी गिरामी स्टार कास्ट जो मौजूद हैं। मूवी में आपको शाहरुख़ खान से लेकर साउथ के जाने माने एक्टर विजय सेतुपति तक नजर आएंगे। बात करें टोटल स्क्रीन रिलीज के बारे में तो इंडिया में मूवी को कुल 5500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। वहीं वर्ल्ड लेवल पर इसे 4500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। और मूवी ने सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि वर्ल्ड लेवल पर कमाल करके दिखाया है। बढ़ते हुए आंकड़ों को देखकर ये साफ तौर पर समझ आ रहा है कि मूवी के लिए खुद को 1000 के क्लब में शामिल करना कोई बड़ी बात नहीं है और मूवी बड़े आराम से हंसते हंसते 1000 के क्लब में शामिल हो जाएगी। मूवी ने रिलीज के ही दिन इंडिया में 74 करोड़ 50 लाख की अर्निंग की थी। वहीं वर्ल्ड लेवल पर यह कलेक्शन लगभग एक सौ उनतीस करोड़ 60 लाख तक पहुंच गया था। दूसरे दिन इंडिया की अर्निंग जहां तिरपन करोड़ 23 लाख रुपए के आसपास थी, वहीं वर्ल्ड लेवल पर यह आंकड़ा लगभग 130 करोड़ के आसपास का था। तीसरा दिन चूंकि वीकेंड था यानी सैटरडे था, तो उस दिन मूवी ने 77 करोड़ का बिजनेस किया। ये आंकड़ा सिर्फ मूवी का इंडिया लेवल पर था। इंडिया में तमिल, हिंदी और तेलुगु भाषाओं में रिलीज हुई इस मूवी का तीन दिन का कलेक्शन लगभग 206 करोड़ से भी कहीं ज्यादा का पहुंच चुका था। अब बात कर लेते हैं चौथे दिन यानी संडे की, जिसका सभी को बेसब्री से इंतजार था, क्योंकि ये वो दिन था जिस दिन सबसे ज्यादा ऑडियंस एक्सपेक्टेड की जा रही थी। ये दिन कुछ ज्यादा खास इसीलिए भी था क्योंकि संडे को ही इंडिया और पाकिस्तान का मैच भी था। ऐसे में लोगों को लग रहा था कि शायद मूवी के शो थोड़े प्रभावित हों, लेकिन इस दिन का आंकड़ा देखकर ये साफ हो गया कि शेर हमेशा शेर ही रहता है। भाई शाहरुख़ खान ने बेशक बीते कुछ सालों में कई असफलताएं देखी, लेकिन उनके पठान से उन्होंने एक बार फिर अपनी मौजूदगी का एहसास करवाया था और जवान से फिर उन्होंने ये बात भी प्रूव कर दी कि चाहे कोई कितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन शाहरुख़ खान का दौर कभी खत्म होने वाला नहीं है। अपने चौथे दिन फिल्म ने बयासी करोड़ का बिजनेस किया और इंडिया में फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन लगभग 290 करोड़ पहुंच गया। वहीं वर्ल्ड लेवल पर यह आंकड़ा 540 करोड़ के आसपास पहुंच गया। आज पांचवें दिन का आंकड़ा लगभग 30 से 32 करोड़ एक्सपेक्टेड किया जा रहा है। यानी पांचवें दिन के आंकड़े को देखकर ये साफ पता चल रहा है कि मूवी ब्लॉकबस्टर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अपनी शानदार परफॉर्मेंस से मूवी ने अब तक कई रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं, जिसमें पहले दिन 100 करोड़ का आंकड़ा पार करने का रिकॉर्ड शामिल है। इस आंकड़े को पार करते ही मूवी अब तक पहले दिन सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इसका फर्स्ट डे कलेक्शन देखकर ही इस बात का अंदाजा लग गया था कि ये मूवी कुछ नया ही गदर मचाएगी और ऐसा ही हम होते हुए देख भी रहे हैं। पहले तीन दिन में 206 करोड़ का आंकड़ा पार करने वाली ये पहली फिल्म बन गई, जबकि इससे पहले के आंकड़े शाहरुख़ खान की ही मूवी पठान के नाम था, जिसने एक करोड़ का बिजनेस किया था। साउथ में भी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली ये बॉलीवुड की पहली फिल्म बन गई। वर्ल्ड वाइड कलेक्शन में भी ये मूवी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। मूवी का क्रेज लोगों के बीच में ऐसा था कि इसके लिए 5 एम का मॉर्निंग में शो रखा गया, जो अब तक बॉलीवुड के किसी भी फिल्म के लिए नहीं रखा गया था। वैसे गदर के लिए भी एक पैंतालीस के नाइट शो रखे गए थे, लेकिन ये मूवी की शानदार परफॉर्मेंस देखने के बाद हुआ था। लेकिन जवान के लिए ये मूवी के रिलीज से पहले किया गया था। मूवी में शाहरुख़ खान के अगेंस्ट नयनतारा नजर आई हैं, जबकि दीपिका का भी कैमियो रोल है। आपको विजय सेतुपति का कमाल भी मूवी में नजर आएगा। मूवी को डायरेक्टर एटली कुमार ने डायरेक्ट किया है। तो आपने अब तक जवान फिल्म देखी या नहीं, हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करके हमारे चैनल fact gill को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए अलविदा, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।